दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आज हम Panchayat Secretary की जो रिक्रूटमेंट हिमाचल प्रदेश में आने वाली है 2023 में, उसके ऊपर एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं कि आपकी भर्ती कब आएगी, कौन उसे कंडक्ट करने वाला है, क्या पैटर्न रहने वाला है, क्या सिलेबस रहने वाला है। साथ ही मैं आपको हमारे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, यानी जो पिछली बार Panchayat Secretary की भर्ती हुई थी उसमें जो हमारे स्टूडेंट सिलेक्ट हुए थे उनका एक्सपीरियंस भी शेयर करने वाला हूँ कि पिछली बार कितनी कट ऑफ गई थी, क्या प्रॉब्लम्स उनको एग्जाम देने में आई थी, कैसे उनकी सिलेक्शन हुई थी। तो आज का जो सेशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हिमाचल प्रदेश में Panchayat Secretary की जो रिक्रूटमेंट है वो कभी भी आ सकती है, यानी जो आपके पंचायत सचिव है इनकी भर्ती कभी भी आ सकती है। पिछली बार आपका जो नोटिफिकेशन आई थी वो 2019 में आई थी Panchayat Secretary की। कितनी वैकेंसीज थी उस टाइम? उस टाइम जो आपकी वैकेंसी थी वो थी 239। तो इस बार थोड़ी ज़्यादा वैकेंसीज आपके आने वाली है और जो पिछली बार कट ऑफ थी वो बहुत ही कम गई थी। मैं आपको रीज़न भी बताऊंगा क्यों कट ऑफ जो है वो कम रही थी। तो 2019 में जो आपकी वो भर्ती आई थी और एचपीयू से कराया था, हिमाचल प्रदेश जो यूनिवर्सिटी है, तो उसने एग्जाम को कंडक्ट कराने में 2 साल तो मिनिमम लगा ही दिए थे। तो बहुत ही स्लो प्रोसेस है, आपको पता है जो एचपीयू है उसकी अभी भी एचपीयू का जो है क्लर्क का जो एग्जाम है वो होना है। तो 2 साल पहले उसकी नोटिफिकेशन आई थी, उसमें भी कुछ 250 पोस्टें, तो उसका एग्जाम भी 2 साल से उन्होंने कराया नहीं। तो इस बार तो आपका जो Panchayat Secretary का एग्जाम है वो एचपीपीएससी लेगा, क्योंकि जो एचपीएसएससी है उसे तो खत्म कर दिया पूरी तरह से। तो जो भी आपके थर्ड क्लास के एग्जाम है वो कौन लेगा? वो लेगा एचपीपीएससी। तो पीएससी आपका एग्जाम लेने वाला है। टोटल जो वैकेंसीज है वो कितनी रहने वाली है? 412 के अराउंड जो है आपकी वैकेंसीज रहने वाली है। तो ये जो 412 वैकेंसी है इसका कैसे पता लगा? जो आपका अभी बजट सत्र हुआ था उसमें जो हमारे पंचायती राज मंत्री हैं अनिरुद्ध जी, उन्होंने बताया कि 412 जो है Panchayat Secretary उनकी भर्ती हम कराने वाले हैं। जो प्रोसेस है वो ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया और कभी भी नोटिफिकेशन आ सकती है। तो नोटिफिकेशन जैसे आएगी हम अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे, नीचे लिंक दिया है, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी एग्जाम की तैयारी करने हैं। साथ ही इसमें आपकी एक जो वैकेंसीज है वो और आने वाली है, वो किसके आने वाली है? आपकी ग्राम रोजगार सेवक की। तो ग्राम रोजगार सेवक की भी पिछले साल से हल्ला चला हुआ था कि इसकी भर्ती भी आएगी, तो इसकी भी कुछ 124 पोस्टें आने वाली है। तो टोटल आपकी जो भर्ती होने वाली है पंचायती राज विभाग में वो कितनी होने वाली है? वो 536 पदों पर होने वाली है। तो ये आपके लिए मेन चीज़ थी कि Panchayat Secretary की जो भर्ती है वो आपकी कभी भी आ सकती है। नोटिफिकेशन जैसी आएगी मैं उसे पोस्ट कर दूंगा। फिलहाल मैं आपको कुछ डिटेल्स देने वाला हूँ कि पिछली भर्ती कैसी हुई थी, कैसी उसमें कट ऑफ रही थी, कितनी पोस्टें थी, डिस्ट्रिक्ट वाइज आपकी कट ऑफ जाती है या ऑल हिमाचल जाती है, पेपर कैसा था, ईजी था, हार्ड था, क्या सिलेबस रहा था और अब आपका जो सिलेबस है वो कैसा रहने वाला है। तो जल्दी से मैं आपको पिछले साल की जो नोटिफिकेशन थी उसे दिखाता हूँ। तो पिछले साल की नोटिफिकेशन हमारे सामने है। ये आपकी जो भर्ती थी 2019 में आई थी, तो 2019 में इसकी नोटिफिकेशन आ गई थी। आपको मैं एलिजिबिलिटी भी बता देता हूँ कि कितनी एज वाले इसके लिए एलिजिबल थे, वो थे 18 से 45 साल। तो इस बार भी हो सकता है जो आपकी एज लिमिट है वो 18 से 45 साल तक होगी, यानी 18 से 45 साल जिसकी उम्र है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। आपका जो स्केल है वो थर्ड क्लास का ही रहने वाला है। जैसे अगर आप मान लीजिए JOA IT बनते हो, क्लर्क बनते हो, तो उसमें भी Panchayat Secretary वाला स्केल है। जो आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल सैलरी होती है दो साल की, वो कुछ बारह से तेरह हज़ार के बीच होती है। फिर आपका दो साल का प्रोबेशन होता है, उसमें आपकी कुछ पच्चीस हज़ार या चौबीस हज़ार के अराउंड आपकी सैलरी होगी। टोटल आपकी चार साल बाद जो है वो आपको जो आपकी ग्रेड पे है, जो रेगुलर आपकी पेमेंट होती है वो लगेगी। वो कितनी होती है, वो आपकी कुछ चालीस हज़ार के अराउंड रहने वाली है। अब आपको पता है जो एनपीएस है उसे भी खत्म कर रहे हैं, ओपीएस आ रहा है, तो पहले तो कुछ छत्तीस हज़ार होती, तो अब आपकी चार साल बाद कितनी हो जाएगी सैलरी, वो हो जाएगी कुछ चालीस हज़ार के अराउंड। तो पहले दो साल तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है कॉन्ट्रैक्ट में, बाकी उसके बाद आप प्रोबेशन पीरियड में जाओगे दो साल, और टोटल चार ईयर्स पास आपकी जो सैलरी है वो फोर्टी थाउजेंड हो जाएगी Panchayat Secretary में। तो एज लिमिट मैंने आपको बता दी कौन अप्लाई कर सकता है, अठारह से पैंतालीस साल वाला अप्लाई कर पाएगा। जब नोटिफिकेशन आएगी उससे हमें और पता लग जाएगा। बाकी पिछली बार ऐसा रहने वाला था। एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी पता होनी चाहिए कि आप कितने पढ़े लिखे होने चाहिए इस भर्ती को देने के लिए। तो पिछली बार जो था वो था बैचलर डिग्री, यानी अगर आपने ग्रेजुएशन करी है तो आप एलिजिबल थे। प्लस टू पास इसके लिए एलिजिबल नहीं थे पिछली बार, जो मैं बता रहा हूँ जो नोटिफिकेशन आई थी। इस बार जब नोटिफिकेशन आएगी तो पता लग जाएगी, मगर होपफुली जो है आपका इस बार भी जो है बैचलर डिग्री रहने वाला है, क्योंकि ज़्यादा ही चेंज इसमें करने नहीं वाले, बस आपका सिलेबस और पैटर्न चेंज हो सकता है। बाकी अट्ठारह से पैंतालीस साल एज लिमिट, जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो कितनी, वो बैचलर डिग्री यानी ग्रेजुएशन होनी चाहिए थी। अब आपको मैं कुछ और पॉइंट्स बताता हूँ जो आपकी भर्ती आई थी उसमें सिलेबस क्या था। पिछली बार जो आपका सिलेबस है वो इंपॉर्टेंट है कि सिलेबस क्या था, स्टूडेंट्स ने क्या पढ़ा था। तो पिछली बार आपका इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स और जीके, तो बीस नंबर की इंग्लिश थी, बीस नंबर की हिंदी, बीस नंबर की मैथ और जीके कितना था, पच्चीस नंबर का। जो जीके था उसमें हिमाचल का जीके भी इंक्लूड है, साइंस भी इंक्लूड है और करंट अफेयर भी। पेपर बहुत ही ईजी लेवल का आया था। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जो है पीडीएफ दे दूंगा, जो पिछली बार पेपर आया था दो हज़ार बाईस में या इक्कीस में हुआ था एग्जाम। वैसे नोटिफिकेशन तो दो हज़ार उन्नीस में आ गई थी, दो हज़ार इक्कीस में आपका एग्जाम हो गया था। तो जो पीडीएफ रहेगी पेपर की वो मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसे जरूर चेक करना, आपको पता लग जाएगा जो एग्जाम था वो कैसा आया था। बहुत ही ईजी लेवल था और जो आपका एग्जाम था वो कितने पचासी नंबर का था, यानी पचासी क्वेश्चन आपको आए थे। क्यों आए थे? क्योंकि पिछली बार क्या था, आपकी डॉक्यूमेंटेशन भी थी, मगर इस बार जो सरकार है उसने थर्ड क्लास के लिए डॉक्यूमेंटेशन ही फिनिश कर दिया। तो आपका जो एग्जाम है वो कितने नंबर का आएगा, वो पूरा यकीन है मुझे कि वो हंड्रेड नंबर का ही आने वाला है, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन तो फिनिश हो गई है। सौ क्वेश्चन आएंगे और सौ नंबर के आपके रहने वाले हैं, ठीक है। सौ क्वेश्चन सौ नंबर के, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन अब फिनिश है। पिछली बार डॉक्यूमेंटेशन थी इसलिए पचासी नंबर का पेपर आया था, जिसमें हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स और जीके आपके सब्जेक्ट्स थे। तो इस बार आपका हंड्रेड नंबर का पेपर होगा और ऐसा सिलेबस भी आपका सेम ही रहने वाला है, यानी इंग्लिश, हिंदी, मैथमेटिक्स, जीके आपको पढ़नी होगी। जीके में आपका हिमाचल का जीके भी आ गया, इंडिया का जीके भी आ गया, करंट अफेयर भी आ गया और साइंस भी आ गया। तो ये आपके जो है सब्जेक्ट रहने वाले हैं। साथ ही इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट भी होता है। तो अभी अगर आपने हाई कोर्ट जो क्लर्क है उसका टाइपिंग टेस्ट दिया होगा तो उसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग टेस्ट देना था। मगर जो Panchayat Secretary होता है इसमें आपका एक ही लैंग्वेज में आपको टाइपिंग टेस्ट देना होता है, या तो आप हिंदी में दे दो या तो इंग्लिश में, आपकी मर्जी है। मगर जो हाई कोर्ट क्लर्क का था उसमें मर्जी नहीं थी, उसमें आपको दोनों में देना था, तभी आप जो है आगे क्वालिफाई हो सकते थे एग्जाम में। तो इसमें आपको दोनों में से किसी एक में जो है वो आपको देना था टाइपिंग टेस्ट। मगर मेन इन्होंने क्या किया था, मेन क्या होता है टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारे स्टूडेंट्स बाहर हो गए। अब मैं आपको बताता हूँ पचासी नंबर का आपका एग्जाम हुआ था। तो इसमें से 62, जिनके 62 भी आ गए, 61 भी आ गए, उनको भी इन्होंने टाइपिंग टेस्ट के लिए बुला दिया था। दो लिस्टें आई थी, पहले जो 67, 8 उससे ऊपर थे उन्हें बुलाया, फिर उससे नीचे वाले बुलाने पे। क्यों? क्योंकि जो टाइपिंग टेस्ट है वो स्टूडेंट से पास ही नहीं हुआ, क्योंकि इन्होंने क्या है पहले तो रिजल्ट निकालने में टाइम लगा दिया, फिर रिजल्ट निकाला उसी के 10 दिन में बोल दिया कि हाँ टाइपिंग टेस्ट है, तो स्टूडेंट्स ने तो तैयारी नहीं करी। अब रिजल्ट के बाद होता है कि एक दो महीना मिल जाता है तो थोड़ा तैयारी कर लेते हैं, तो स्टूडेंट्स तैयारी नहीं कर पाए। और एक चीज़ इन्होंने और ख़राब कर दी कि जैसे आप टाइपिंग करते हो तो उसमें बैक स्पेस होता है, तो बैक स्पेस आप कोई भी एग्जाम दोगे HP S S C का अगर आपने दिया होगा तो उसमें अलाउड होता था। तो इसमें था बैक स्पेस जो था आप वो यूज़ ही नहीं कर सकते थे। मान लीजिए आपने कुछ टाइप कर दिया तो आप उसे बैक कर ही नहीं सकते थे, यानी उसे आप आ, हटा नहीं सकते थे एक तरह से। तो उसमें आपने जो लिखना था वो सही लिखना था। उस चक्कर में क्या हुआ, स्टूडेंट से बहुत सारी गलतियां हो गई, बैक स्पेस उसमें अलाउड नहीं था और उस वजह से मैक्सिमम स्टूडेंट्स टाइपिंग में ही बाहर हो गए। तो मैं आपको बताता हूँ, मंडी की हमारी एक स्टूडेंट्स थी, उसके 72 नंबर थे तो वो भी क्वालिफाई हो गई थी, और एक के 65 थे वो भी क्वालिफाई हो गया था। तो देख सकते हो आप 85 में से 65 वाला भी क्वालिफाई हो गया था। तो 20 नंबर का कुछ डिफरेंस है जो आपके फुल मार्क्स है 85 में से 65। और पेपर का जो लेवल था वो बहुत ही ईजी था। अगर मैं कहूँ अगर आप अच्छी तैयारी कर रहे हो तो आप ईजिली उतने नंबर ला सकते थे। बाकी आपको मैं एक बार पोस्टें भी बता देता हूँ कि पोस्टें कितनी रही थी पिछली बार। तो पोस्टें पिछली बार कितनी थी, 239 पोस्टें थी, आपकी डिस्ट्रिक्ट वाइज दे रखी है। अब जो इसकी कट ऑफ है वो भी डिस्ट्रिक्ट वाइज ही जाती है। तो ऐसा नहीं कि आप कुल्लू में रहते हो तो आप मंडी वाले से कंपटीशन लड़ रहे हो, नहीं। अगर कुल्लू में 14 सीटें हैं तो आपका इन 14 सीटों के लिए कॉम्पिटिशन है और कुल्लू वाले जो स्टूडेंट्स होंगे उन्हीं के साथ कॉम्पिटिशन है। अगर कोई शिमला में रहता है तो वहाँ 50 सीटें, तो उसका कॉम्पिटिशन जो है शिमला वालों के साथ ही है, बाकी डिस्ट्रिक्ट्स को भूल जाओ। तो इन 50 सीटों में कौन, शिमला वाले ही जो है अपनी सीट ले सकते थे। बाकी कैटेगरी वाइज भी जो होती है आपकी सीट्स वो होती है डिवाइडेड होती है। जैसे कि आप बिलासपुर में देख सकते हो अनुसूचित जाति के लिए 2 है, अनुसूचित जाति जो होगी बीपीएल वो 1 है, आपकी पिछड़े वर्ग के 3 है। तो ऐसी आपकी जो है सीट्स भी इसमें रिजर्व्ड होती है। तो रिजर्व कैटेगरी के लिए अलग सीट होगी, जनरल के लिए अलग होगी, एससी के लिए अलग होगी, एसटी के लिए अलग होगी। तो कट ऑफ आपकी उस हिसाब से जाती है। तो ये जो नोटिफिकेशन है ये पिछले साल की है। तो टोटल कितने 239 पोस्टें आई थी, इस बार कुछ 412 पोस्टें आपकी आ सकती है। बाकी मैंने आपको बता दिया स्टूडेंट्स बाहर क्यों हुए, मेन वो बाहर इसलिए हुए थे क्योंकि जो टाइपिंग टेस्ट था उसमें आपका बैक स्पेस अलाउड ही नहीं था, जिस वजह से जो है स्टूडेंट्स से मैक्सिमम गलतियाँ हो गई और वो टाइपिंग पास ही नहीं कर पाए और कट ऑफ आपकी बहुत ही कम चली गई। अब 85 में से मंडी में कितना 65 वाला भी लग गया था और ऐसे हर डिस्ट्रिक्ट की अलग अलग कट ऑफ गई थी। तो ये मंडी की बता रहा हूँ, मंडी में 65 वाला भी लग रखा है, तो बाकी और डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग कट ऑफ गई होगी। तो क्योंकि टाइपिंग के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिला, 10 दिन का टाइम मिला और उसमें भी जो पहले से टाइपिंग कर रहे थे अच्छी तो उनका तो ठीक था, बाकी जो ऑन the spot ही कर रहे थे कि हाँ अगर रिजल्ट में नंबर पड़ जाएगा, अगर टाइपिंग के लिए नंबर पड़ जाएगा तो तैयारी करेंगे, तो उनका तो चांस ही नहीं था। बाकी बैक स्पेस उन्होंने अलाउड नहीं रखा, उस वजह से मैक्सिमम स्टूडेंट्स बाहर हो गए थे। तो ये कुछ चीज़ें थी। बाकी जो हमारे सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनसे मैंने पूछा कि हाँ क्या क्या रहा था, तो ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इस बार भी आपका जो एग्जाम है वो कितने नंबर का हो सकता है, वो 100 नंबर का हो सकता है आपका, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन फिनिश कर दी। और आपका टाइपिंग टेस्ट भी होने वाला है, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट होगा। और बैक स्पेस पिछली बार अलाउड नहीं था, इस बार मैं कुछ कह नहीं सकता, वो तो अब जब नोटिफिकेशन आएगी उससे पता लगेगा, और उसमें भी कहाँ बताएंगे बैक स्पेस अलाउड था या नहीं था। तो आपका 100 नंबर का पेपर होने वाला है। 18 से 45 साल की जिनकी एज होगी वो पिछली बार एलिजिबल थे, शायद इस बार भी यही एज लिमिट रहने वाली। और पिछली बार क्वालिफिकेशन क्या थी, ग्रेजुएशन, तो जिसकी ग्रेजुएशन थी वही अप्लाई कर सकता था, प्लस टू वाला अप्लाई नहीं कर सकता था। बाकी सैलरी तो मैंने आपको बताई है, च-, 4 साल में कितनी हो जाएगी, 40,000 के अराउंड हो जाएगी ओपीएस में, ठीक है। ओपीएस तो अब लग ही गया है 1 अप्रैल से। तो आपको पिछले साल का जो रिजल्ट है वो भी बता देता हूँ कि रिजल्ट कैसा रहा था। अब हमारे पास शिमला की पीडीएफ है, शिमला का जो रिजल्ट है, ऐसे आपका हर डिस्ट्रिक्ट का अलग-अलग रिजल्ट आया था। तो ये शिमला डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो देखिए इसमें नंबर तो बता नहीं रखे उन्होंने, उन्होंने बस नाम बता रखे हैं कि हाँ जनरल में इतने सिलेक्ट हुए, जो आपकी एस सी एस टी उसमें इतने सिलेक्ट हुए। तो ये सारे स्टूडेंट्स के नाम थे जो सिलेक्ट हुए थे। तो मेन क्या चीज़ थी, इनमें नंबर नहीं बताए थे, तो थोड़ा सा ऐसे धांधली का शक हो जाता है कि हाँ नंबर बताने में क्या जा रहा था, नंबर तो बता देते। ये तो मैंने अपने स्टूडेंट से पूछा जो सिलेक्ट हुआ कि हाँ मेरे इतने नंबर थे, तो ऐसे नंबर बताने चाहिए। अब एच पी यू ने एग्जाम कराया, पहले 2 साल लेट कराया, 2019 में नोटिफिकेशन निकाली, 2021 में एग्जाम कराया, 22 में जाके कहीं वो टाइपिंग टूपिंग कराया। टाइपिंग का भी थोड़ा लोचा चला हुआ था कि हम टाइपिंग नहीं कराएंगे, फिर एच पी एस एस सी ने भी मना कर दिया, फिर टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने कराया। तो ऐसा था, बहुत ही 3 साल का प्रोसेस लग गया जो Panchayat Secretary को लगते लगते। तो इस बार तो यही उम्मीद है कि जल्दी जल्दी कुछ होगा। अब H P P S C exam लेने वाली है और सरकार भी थोड़ी हरकत में आ गई है रिक्रूटमेंट को लेके, और पिछली बार जो है इतने सालों से धांधलियाँ हो रही है 2-3 साल से, तो इस बार उम्मीद है जो एग्जाम्स हैं वो फेयरली होंगे। और पोस्टें आपको बता दिए, पोस्टें 412 कुछ अराउंड रहने वाली है, और कॉम्पिटिशन आपका ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि अब आपको पता है कोरोना की वजह से बहुत बुरे हाल हो गए। तो कोरोना में जो स्टूडेंट्स नौकरी के बारे में सोचते भी नहीं थे वो भी सोचने लग गए। कुछ सोचते थे कि हम प्राइवेट कुछ काम कर लेंगे, ये कर लेंगे, मगर अब सब नौकरी की तरफ जा रहे हैं, तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया आपका। और पिछली बार कट ऑफ कम इसलिए रही थी क्योंकि आपका जो टाइपिंग टेस्ट था उसमें बैक स्पेस अलाउड नहीं था, और टाइम ही जो टाइपिंग की तैयारी के लिए टाइम भी बहुत कम दिया था, तो ऐसे कट ऑफ उस वजह से कम हो गई थी। बाकी इस बार तो एग्जाम को देख के ही पता लगेगा आपको। जो पिछली बार पेपर हुआ था 2021 में, वो वाला मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। कहाँ पर, डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ मिलेगी आपको, एक लिंक होगा उसमें क्लिक करना है, आपको पीडीएफ आपके सामने खुल जाएगी, आप उसे डाउनलोड कर लेना और खुद चेक कर लेना कि पेपर कैसा आया था। मेरे हिसाब से तो पेपर ईजी था, बाकी अपना अपना पर्सपेक्टिव रहता है, तो एक बार देख लेना। अगर तैयारी कर रहे हो तो आपको ठीक ही लगेगा पेपर। और ऐसा है पिछली बार अगर आपका नहीं हुआ तो इस बार आप अच्छी तैयारी करना, इस बार पोस्टें आपकी आ रही है और सरकार ने बोल रखा है कि 2000 वैकेंसीज आने वाली है आपकी, जो आपकी सब इंस्पेक्टर है, HRTC Conductor है, JBT Commission, बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं। तो आपका एक Panchayat Secretary का एग्जाम भी आएगा। जो नोटिफिकेशन है वो मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में दे दूंगा। साथ ही अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो नीचे आपको कुछ डिटेल्स दी होगी, मेरा पर्सनल WhatsApp नंबर दिया होगा, आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं।
आप Panchayat Secretary हो, चाहे JBT Commission हो, HRTC Conductor, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हमारी जो लाइव क्लासेज है वो 5 से 10 इवनिंग में होती है। हिमाचल जी के, इंडिया जी के, हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, हम हर एक सब्जेक्ट पढ़ाते हैं और डेली जो लाइव क्लासेज होगी उनके आपको रिकॉर्डेड क्लासेज भी मिलेगी ताकि आप उन्हें भी बाद में भी देख सको। और जो सारा स्टडी मटीरियल होगा, टेस्ट सीरीज होगी लेटेस्ट पैटर्न में, वो भी हम प्रोवाइड करेंगे। तो एक कंप्लीट सोर्स रहने वाला है, उसके अलावा आपको कोई भी सोर्स फॉलो करने की जरूरत नहीं है। और हमारे कई सारे स्टूडेंट्स हिमाचल के डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स निकाल चुके हैं, तो अगर आप भी अपनी तैयारी और बेहतरीन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दी होगी, तो वहाँ आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। बाकी मैंने आपको बता दिया जो रिजल्ट है, इसमें देखिए थोड़ा नंबर नहीं बता रखे तो थोड़ा सा डाउट होता है कि हाँ नंबर बताने में आपको क्या हो गया था। नंबर तो बताते हैं कि हाँ स्टूडेंट्स के इतने नंबर थे जो लास्ट में जो आपके एग्जाम जिन्होंने निकाला और सिलेक्शन ले ली। तो इस बार शायद अच्छे से एग्जाम होगा, HPPSC अब लेने वाला है, नंबर्स आपको पता लग जाएंगे कि हाँ आपके कितने नंबर थे। जो आपके रिटर्न एग्जाम में नंबर थे वो तो इन्होंने बताया थे कि हाँ कितने कितने नंबर थे आपके, वो भी पर्सनली आप किसी और का चेक नहीं कर सकते थे, अपना ही अपनी आपको लॉगिन करनी है और आप अपने नंबर चेक कर सकते थे, किसी और के नहीं। फिर उसके बाद टाइपिंग टेस्ट हुआ, डॉक्यूमेंटेशन हुई, सब कुछ हुआ। उसके बाद जो फाइनल रिजल्ट है उसमें नंबर नहीं बता रखे, तो ये थोड़ा सा गलत बात थी। बाकी इस बार देखते हैं नोटिफिकेशन जैसे आएगी मैं आपके सामने रख दूंगा। तो मैंने आपको बताया पिछली बार कट ऑफ कम गई थी, जो आपका टाइपिंग की वजह से सारा झोलझाल हो गया था, टाइपिंग में स्टूडेंट्स से पास ही नहीं हो पाए थे। तो मेन इस बार हम देखते हैं क्या रहने वाली नोटिफिकेशन, क्या उसमें आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी, जो मैंने आपको बताई लगभग वैसी रहने वाली है। बाकी कुछ भी नया पता लगता है तो अपडेट मैं कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, उसे ज़रूर ज्वाइन कर लेना। बाकी आज की क्लास को हम इतने रखते हैं, मैं आपसे अगली बार मिलूंगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, thank you.